हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Nani ka garden में। तो दोस्तों, ये देखिए, ये मेरी सेम की बेल है और इसको जो है मैंने सीड से ही उगाया है। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हमें इसकी केयर किस तरह से करनी चाहिए, इसको किस तरह की मिट्टी में हमें लगाना है, पानी कैसे देना है, धूप इस पौधे को दिखानी है या नहीं दिखानी, कौन सा फर्टिलाइज़र हमें डालना है और कितने दिनों में डालना है, ये सब बातें जो है मैं आपको इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। सबसे पहले तो देखिए, मैंने जो ये सेम की बेल है इसको एक रस्सी से मैंने बांध दिया है ताकि ये ऊपर की तरफ चलती रहे। और अब बात कर लेते हैं हम इस पौधे के लिए मिट्टी की। तो इस पौधे की मिट्टी जो है बिल्कुल वेल ड्रेन होनी चाहिए। तो मैंने इसमें जो है 50% गार्डन सॉइल ली है और 30% जो है मैंने इसमें कंपोस्ट ली है। आप कोई भी कंपोस्ट ले सकते हो, वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हो, गोबर की खाद भी ले सकते हो, जो भी आपके पास हो। और इसमें 20% जो है मैंने सैंड ली है और थोड़ी सी जो है मैंने इसमें नीम की खली ऐड की है, जो ऑर्गेनिक फंगिसाइड का काम करेगी। और ये देखिए, मेरा बैंगन में फूल भी आए हुए हैं। तो इस तरह की मिट्टी में जो है मैंने इस बेल को लगाया है, जिससे इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। और अब बात कर लेते हैं इस पौधे के लिए धूप की। सेम की फली के पौधे को रोज़ कम से कम छः घंटे की सीधी धूप मिलनी चाहिए। तो इस पौधे को हमें ऐसी जगह लगाना है जहाँ पे इसको कम से कम पाँच छः घंटे की धूप मिले। इसको जितनी अच्छी धूप मिलेगी ये उतनी ही अच्छी ग्रोथ करेगा। और अब बात करते हैं इस पौधे के लिए पानी की। तो इस पौधे की मिट्टी में नमी रहनी चाहिए। तो पानी इसमें जो है इसकी मिट्टी चेक करने के बाद ही हमें डालना है। जब इसके गमले की मिट्टी सूखी हो तभी आप इसमें पानी डालिए। और अब बात करते हैं इस पौधे के लिए फर्टिलाइज़र की। तो इसमें जो है हर 20 दिन में आप इसमें जो गोबर की खाद से लिक्विड फर्टिलाइज़र हम बनाते हैं वो फर्टिलाइज़र इसमें 20 दिन में हमें डालना चाहिए। इससे जो है पौधे की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी और काफ़ी सारी जो है हमें सेम की फलियां भी इससे मिलेंगी। तो ये फर्टिलाइज़र जो है हर 20 दिन में इसमें डालना चाहिए। और आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye.